हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस लेक्चर में यूरोप के पॉलिटिकल मैपिंग्स को देखेंगे। अभी तक हम लोगों ने North America, South America and Africa के पॉलिटिकल एवं फिजिकल मैपिंग को हम लोगों ने कर लिया है। यदि हम लोग यूरोप की बात करें तो ये यूरेशिया का ये वेस्टर्न मोस्ट पार्ट है। यूरेशिया कहने का मीन्स है यूरोप प्लस एशिया। यदि आपको कभी एफ्रो यूरेशिया कहा जाए means Africa plus Europe plus Asia, ठीक है, तो इस इन सभी चीज़ों में आप लोग कभी घबराइएगा मत। अगर इस यूरोप के बॉर्डर की बात करें तो एक साइड आर्कटिक ओशियन, एक साइड अटलांटिक ओशियन। ये आर्कटिक ओशियन नॉर्थन पोर्शन में रहेगा, अटलांटिक ओशियन के वेस्ट में, मेडिटेरेनियन सी के साउथ में और एशिया इसके ईस्ट में, ठीक है। इन सभी चीज़ों को हम लोग अभी कुछ देर में देखने वाले हैं। यदि आप इस यूरोप को पूरे विश्व से आपको सेपरेट करना है तो एक तो आप इसको एशिया के द्वारा सेपरेट कर सकते हैं। एशिया के कुछ माउंटेन है हम लोग अभी देखने वाले हैं, जैसे यूराल माउंटेन, ओके। इसके साथ ही साथ देखिए यूराल मैंने लिख दिया है, और साथ ही साथ कॉकेशस माउंटेन, यूराल रिवर भी है, कैस्पियन सी, ब्लैक सी, इन सभी के द्वारा हम लोग यूरोप को पूरे विश्व से अलग कर सकते हैं। यदि आप एरिया वाइज देखें तो ये सिक्स्थ एंड पॉपुलेशन वाइज ये थर्ड आता है। इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने पहले भी देखा था। ये देखिए, ये जो आपको शेडेड कलर में दिख रहा है ये है यूरोप। ये क्या है? यूरोप है, ठीक है। अब आप मैं एक आप लोगों को फिगर दिखा रहा हूँ, देखिए ये फिगर, ठीक है। आप अगर इस रीजन में देखिएगा जो मैं रेड कर रहा हूँ, इस रीजन में एक माउंटेन रेंज आता है जिसको हम लोग कहते हैं यूराल माउंटेन, ओके। तो ये यूराल माउंटेन इस यूरोप को, इस यूरोप को एशिया से, इससे तो एशिया से अलग करती है। सेकेंड वन, ये आपको सी दिख रहा है, ये जो ब्लू पोर्शन है, देखिए ये जो पूरा ब्लू पोर्शन में आपको जो जो चीज़ें दिख रही है इधर इधर, ये सभी है ओशियन सीज, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो आपको इधर वाइट कलर्स में दिख रही है, या तो आपको जो ये यूरोप का पोर्शन है पूरा, ये जो है कंटिनेंट है। तो मैं अगर इस कैस्पियन सी की बात करूँ, ये क्या है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ कैस्पियन, ओके। ये कैस्पियन सी इस साइड यूरोप और इस साइड एशिया को अलग कर रही है। ये आप देखिए, ये हुआ हमारा ब्लैक सी। तो ब्लैक सी भी इधर आप देखिए यूरोप, और इस साइड देखिए ये टर्की का पोर्शन है जो कि एशिया का आता है। तो ये आपको ब्लैक सी भी इस यूरोप को एशिया से अलग कर रही है। मीन्स अभी तक हमने तीन एंट्री पढ़ा। सबसे पहला Ural mountain, second one is Caspian Sea and third one हमने पढ़ा ब्लैक सी। ठीक है, इन सभी जो है Ural mountain, Caspian Sea and Black Sea, ये यूरोप को एशिया से अलग कर रही है। एक माउंटेन रेंज और है इस एरिया में, अगर आप देखिए इस एरिया, ये जो आपका कैस्पियन सी है और आपका ब्लैक सी है, इसके बीच एक माउंटेन रेंज और आता है, ठीक है, जिसको हमने कहा कोकोसस माउंटेन। ठीक है, ये माउंटेन जो है भी इस यूरोप को एशिया से अलग करती है। मैं आप लोगों को एक फिगर दिखा रहा हूँ, ठीक है, इससे पहले आप ये देखिए, ये पोर्शन ये जो है इसको हम लोगों ने पहले भी पढ़ा था अफ्रीका में, ये है मेडिटेरेनियन सी। ठीक है, इधर आप देखिएगा इसके साउथ में जाइए तो ये आपका अफ्रीका आ गया, अफ्रीका आया ना, हमने देखा था ये मोरक्को हुआ, ठीक है, ये अल्जीरिया, ये आपका क्या हुआ ट्यूनेशिया, इधर लीबिया, इधर इजिप्ट, ये सभी चीज़ें हमने देख लिया। तो इनके राजधानी भी देखे थे, जैसे मोरक्को की बात करें तो रबात, अल्जीरिया का अल्जायरस, ट्यूनिसिया का ट्यूनिस, लीबिया का आप बताइए त्रिपोली एंड इजिप्ट का कायरो। इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने देखा था। अब यदि आप इधर तो देख लीजिए, मैं आपको एक फिगर दिखा रहा हूँ, आप लोग उसको ध्यान से देखिएगा। इस फिगर को आप लोग देखिए, मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ। ओके, सबसे पहले मैं आप लोगों को यूराल माउंटेन दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये जो है ये क्या हुआ, ये है यूराल माउंटेन। ठीक है, ये यूराल माउंटेन एक तरह से इधर आप देखिएगा तो इधर हमारा यूरोप आता है, इधर जो है एशिया का पार्ट आता है। देखिए ये एक्चुअली जो है ना रसिया, रसिया एक ट्रांस कंटिनेंटल है कंट्री है। ट्रांस कंटिनेंटल कंट्री मीन्स इसका जो पार्ट है वो दोनों साइड आता है। तो इस रसिया का ये जो है एशिया पोर्शन में आ रहा है और ये यूरोप पोर्शन में आ रहा है। तो इसमें आप लोग थोड़ा कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। जैसे आप लोग टर्की की बात कीजिए तो टर्की भी एक ट्रांस कंटिनेंटल आता है, मीन्स टर्की का जो भाग है मैक्सिमम भाग तो आपका एशिया में आएगा, कुछ भाग आपका यूरोप में भी आता है। सेकंड एंट्री आप लोग बहुत ध्यान से देखिए, मैं दिखा रहा हूँ आप लोग। मैंने अभी आपको बताया कैस्पियन सी, ये जो रेंज है इसको देखिए, ये हमारा कैस्पियन सी हुआ। इस कैस्पियन सी के इधर देखिए ये क्या ईरान का पोर्शन आपको दिख रहा है, और इधर जो है आपको क्या दिखेगा, यूरोप, U R O P। तो ये कैस्पियन सी भी यूरोप एंड एशिया को अलग कर रही है। थर्ड वन मैंने आपको बताया था ब्लैक सी, ठीक है, ये ब्लैक सी भी ये देखिए टर्की का रीजन है और ऊपर आप देख सकते हैं यूरोप है, तो इसको जो ये अलग कर रही है। ये देखिए मैंने आपको बताया अभी कोकोसियस माउंटेन, ये कोकोसियस माउंटेन भी यूरोप एंड इधर हमारा एशिया है, इसको अलग कर रहा है। क्या आप इस चीज़ को समझ गए इतना? अब आप लोगों को मैं मेडिटेरेनियन सी में ला रहा हूँ। मेडिटेरेनियन सी को आप देखिए तो इधर जो है आपका देखिए इटली हुआ, मैं हम अभी इन सभी चीज़ों को देखेंगे, लेकिन ये ऊपर और इधर आप देखिए ये क्या हो गया अफ्रीका। तो मीन्स ये मेडिटेरेनियन सी क्या कर रही है, यूरोप एंड अफ्रीका, ठीक है, इन दोनों को सेपरेट कर रही है। हमने स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर पढ़ा था ने किस वीडियो में, अफ्रीका के वीडियो में। तो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर में हमने पढ़ा था कि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर एक तो यूरोप को अफ्रीका से अलग कर रही है, यदि हम कंट्री वाइज देखें तो स्पेन को मोरक्को से अलग कर रही है। हमने जिब्राल्टर और सियोटा इन दोनों चीज़ों को भी देखा था, ठीक है, कि जिब्राल्टर है यूके का टेरिटरी एंड सियोटा है स्पेन का टेरिटरी, इन दोनों को भी ये अलग कर रही है। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि टेक्निकली आप यूके एंड स्पेन भी अगर एग्जाम में आए तो ये बाकी ऑप्शन में न रहे या सभी ऑप्शन में रहे तो आप सबको आपको करके आना है। तो अभी तक हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें देख ली। इसके अलावा बहुत सारे स्ट्रेट्स भी हैं आपको इन सभी रीजन्स में, जो मैं मैंने आपको अभी दिखाया कैस्पियन सी और ब्लैक सी के रीजन्स में कुछ आपको स्ट्रेट्स देखने को मिलेगा। जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं तो आपको जैसे कि एक स्ट्रेट देखने को मिलेगा, वो मिलेगा आप क्रेच स्ट्रेट, ठीक है, ब्लैक सी के ऊपर Black Sea and Sea of Azov, ये सभी हम लोग अगले लेक्चर जो मैंने आपको आपको शेड्यूल मैंने दे दिया है इस सीज ऑफ यूरोप, उन सभी चीज़ों में हम लोग देखने वाले हैं। इसके अलावा आप देखिएगा तो ये जो मैंने टर्की का रीजन बताया, वहाँ पे आपको एक स्टेट मिलेगा जिसको स्ट्रेट ऑफ डेरडेनल्स बोलते हैं। एक तरह से ये टर्की के रीजन्स को ही अलग कर रहा है, अगर आप बोले तो ब्लैक सी और एजियन सी को मर्ज करता है, ठीक है। इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे, लेकिन इतना तो आप लोग अभी तक समझ गए होंगे कि यदि हम इस यूरोप को पूरे वर्ल्ड से अलग करना है तो हम लोग क्या करेंगे। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ठीक है, एक सेकेंड तो मुझे समय दीजिए आप लोग। ओके, देखिए हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा कि मान लीजिए ये है यूरोप, ठीक है, तो यहाँ पे आप एक रीजन लीजिए, ठीक है, इस रीजन को मैंने क्या कहा और इधर मैंने किया एशिया, ठीक है, इस रीजन को मैंने कहा यूराल माउंटेन। ओके, अब आप देखिए इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा कैस्पियन सी, ठीक है, ये क्या हुआ, ये हो गया हमारा कैस्पियन सी, और इधर क्या है, इधर है एशिया, इस साइड है यूरोप, आपको अभी यूरोप इधर दिख ही रहा है, ठीक है, यूरोप। और इस कैस्पियन सी के बाद मैंने आपको बताया कि एक माउंटेन रेंज मिलेगा जिसको हम कह रहे हैं, ठीक है, कोकोसियस माउंटेन, ठीक है। एंड फोर्थ वन, इसके बाद मैंने आपको बताया आपको एक सी मिलेगा जिसको हम कह रहे हैं ब्लैक सी, ठीक है। इस साइड हमारा अभी भी एशिया आ रहा है और ऊपर यूरोप आ रहा है, ठीक, इतना हमने देखा। इसके बाद हमने देखा कि एक सी जिसको हम लोग कह रहे हैं मेडिटेरेनियन सी, मेडिटेरेनियन सी, ये क्या कर रही है, इधर तो आपका यूरोप ही है, इधर तो हमारा यूरोप ही है, लेकिन लेकिन ये साइड आप देखिएगा, ठीक है, तो आपको क्या मिल जाएगा, अफ्रीका, ठीक है। और साथ ही साथ इस अफ्रीका और इसके बीच हमने एक देखा कि यहाँ पे ये यूरोप का टेरिटरी आप मान के चलिए, ठीक है, ये क्या हुआ, यूरोप का टेरिटरी जिसको हमने कहा स्पेन, इस साइड जो है ये अफ्रीका का टेरिटरी, ठीक है। और इसके बीच आपको एक स्ट्रेट देखने को मिलेगा जिसको हम लोग कहें स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, ठीक है। तो इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग आगे आते हैं और इसके साथ ही साथ लगभग चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दिया। अब एक काम करते हैं हम लोग, ठीक है, अब इसके पॉलिटिकल मैपिंग्स को हम लोग एक एक करके देखते हैं। जैसे मैं आप लोगों को ला, ठीक है, ये इसके पॉलिटिकल मैपिंग्स देखिए, इसमें बहुत सारे कंट्रीज देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे यहाँ आइसलैंड देखने को मिलेगा, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, इन सभी को एक एक करके हम लोग देखेंगे, इनके लोकेशंस, इनके बाउंड्रीज को भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ कंट्रीज एंड इसके कैपिटल्स को भी हम लोग देखेंगे और इम्पोर्टेंट सिटीज़ को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये जो सी है, आपको इधर जो सी दिख रहा है, इन सभी सी और स्ट्रेट्स, ठीक है, और गल्फ जो भी है, इन सभी को हम अगले लेक्चर्स में देखने वाले हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहला हम लोग कंट्री आते हैं, सबसे पहला कंट्री है नॉर्वे, ठीक है। कैपिटल आप देख लीजिए ओस्लो, ओके। उससे पहले इधर देख लीजिए आपका ये जो है ये भी यूरोप का कंट्री है, इस कंट्री का नाम है आइसलैंड, ठीक है, और कैप, इसका कैपिटल है रेकियाविक। तो आइसलैंड का कैपिटल हमने पढ़ा रेकियाविक, हमने नॉर्वे पढ़ा उसका कैपिटल ओस्लो। अब इस नॉर्वे से देखिए एक बाउंड्री टच कर रहा है जिसको हम लोग कहेंगे स्वीडन। इस स्वीडन का कैपिटल है स्टॉकहोम, ठीक है। अब मैं आप लोग को एक चीज़ दिखा रहा हूँ, third one, and third one है हमारा फिनलैंड, और इस फिनलैंड का कैपिटल है हेलसिंकी, ठीक है। अब देखिए ये जो पोर्शन है, ये जो पर्सन है, ये क्या है, ये रशियन फेडरेशन है, है कि नहीं। अब आप इस नॉर्वे को देखिए, क्या ये नॉर्वे इस रीजन में आप देख रहे हैं, मैं जहाँ चला रहा हूँ पेन, ठीक है, ये रेड में किया, इस नॉर्वे और ये रसिया ये दोनों बाउंड्री शेयर कर रही है, ठीक है। जनरली आप लोग सोचते होंगे कि नॉर्वे इस साइड है क्योंकि नॉर्वे इधर वेस्ट में है, तो ये इस कंपेयर में अगर आप देखें तो फिनलैंड और क्या है स्वीडन उसके ईस्ट में है, तो आपको लगता होगा कि नॉर्वे बाउंड्री शेयर नहीं करता। यही सभी चीज़ जो है जो ऑब्जर्वेशन की बात है, आप लोग ऑब्जर्व कीजिए कि Norway and Russia boundary share कर रही है, लेकिन इस पोर्शन को देखिए, क्या ये स्वीडन क्या ये स्वीडन बाउंड्री शेयर कर रही है? बिल्कुल बाउंड्री शेयर नहीं कर रही। इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिए। फिनलैंड करती है एशिया के साथ बाउंड्री शेयर, रसिया के साथ आप भी बोल सकते हैं, इंडिया भी बोल सकते हैं, और नॉर्वे भी करती है। तो अभी तक हमने टोटल चार कंट्रीज को देख लिया है। क्या क्या देखा है मैं आप लोगों को एक बार रिवाइज करा रहा हूँ। सबसे पहले हमने देखा आइसलैंड, जिसका कैपिटल हमने देखा रेक्याविक। सेकंड देखा हमने नॉर्वे, इसका capital Oslo. Third one is Sweden, capital Stockholm, and fourth one is Finland, capital Helsinki. ठीक है, चलिए अब आप लोग इधर आइए थोड़ा। आप लोग यहाँ पे क्या तीन रीजन्स देख रहे हैं, इस्टोनिया, लातविया एंड लिथुनिया। ठीक है, मैं और जूम कर रहा हूँ, आप लोगों को दिख गया होगा इस्टोनिया, लातविया एंड लिथुनिया। ये तीन रीजन मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ इस चीज़ को आप लोग समझिए। अभी हमने नॉर्वे पढ़ा, स्टॉकहोम पढ़ा, स्वीडन जिसको हम लोग बोल रहे हैं, फिनलैंड पढ़ा। आप इसके नीचे देखिए साउथ में, ठीक है, इसके साउथ में आपको दिखेगा डेनमार्क। इस डेनमार्क का कैपिटल है कोपेनहेगन। ठीक है, आपको यहाँ दिख रहा है कोपेनहेगन। ठीक है, तो चार चीज़ हमने तो पढ़ लिया। अब आप समझिए, आप लोगों ने कभी सुना होगा स्कैंडिनेवियन, एक सेकेंड मैं एक पेज निकाल रहा हूँ, मुझे एक पेज, ओके चलिए ठीक है, हम्म, स्कैंडिनेवियन रीजन, ठीक है, या कंट्रीज। इस कंट्रीज में क्या क्या कंट्रीज आती है आप लोग समझिए। एक तो हमने जो पढ़ा नॉर्वे, सेकंड हमने पढ़ा स्वीडन एंड थर्ड हमने पढ़ा डेनमार्क। तो ये तीन कंट्रीज इसमें मेजर तौर पे स्कैंडिनेवियन रीजन में आती है। देखिए ये रीजन क्या है, एक्चुअली कल्चरली जो है, कल्चरली इकोनॉमिकली जो है एक रीजन्स को माना जाता है जिसका कल्चर सेम है, जैसे नॉर्वे का, ठीक है, स्वीडन का एंड डेनमार्क का। इसके अलावा अगर आप और कुछ ले लेना चाहते हैं तो और दो कंट्रीज आप लोग ले लीजिए, ठीक है। फोर्थ वन इज फिनलैंड जो हमने पढ़ा एंड फिफ्थ वन हमने जो आइसलैंड पढ़ा, ठीक है। टोटल पांच कंट्रीज हमने बोला जो जिसको हम लोग स्कैंडिनेवियन रीजन बोल रहे हैं, ठीक है। अब आप समझ लीजिए, पहला क्या हमने पढ़ा, Norway, second Sweden, third Denmark. इन सभी के कैपिटल्स आप लोग बताएं। नॉर्वे का कैपिटल मैंने बताया ओस्लो, स्वीडन का कैपिटल मैंने बताया आप लोगों को स्टॉकहोम, इस डेनमार्क का कैपिटल मैंने बताया कोपेनहेगन, इस फिनलैंड का कैपिटल मैंने बताया आप लोगों को हेलसिंकी एंड आइसलैंड का कैपिटल बताया मैंने। ये सभी स्कैंडिनेवियन जो है कंट्रीज है। अब आप देखिए एक आता है जिसको हम लोग कहते हैं नॉर्डिक कंट्रीज।
नॉर्डिक कंट्रीज सेम है। आप लोग ये अगर ये पांच रीजन्स देख रहे हैं, इन पांच रीजन्स में एक रीजन्स आप लोग ग्रीनलैंड का जोड़ लीजिए, ठीक है। ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड आप लोग जब नॉर्थ अमेरिका हमने पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि नॉर्थ अमेरिका इन ग्रीनलैंड जो है एक तरह से आप बोल सकते हैं यूरोप जो है वो यहाँ पे बाउंड्री शेयर कर रही है, बाउंड्री मीन्स दोनों का अलग हो रहा है, ठीक है। तो ये ग्रीनलैंड, तो इस ग्रीनलैंड को अगर आप लोग ले लीजिएगा तो ये नॉर्डिक कंट्रीज भी मीन्स ये एक नॉर्डिक रीजन है जो कि इसका कल्चर सेम है। इतना आपने पढ़ लिया। अब आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, आप लोग थोड़ा एक मुझे निकालने दीजिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपको क्या बाल्टिक सी दिख रहा है, दिख रहा है, ये है बाल्टिक सी, ठीक है। अब देखिए इधर जो है ये स्वीडन है, ये मैंने नॉर्वे बताया, ठीक है, और ये मैंने फिनलैंड बताया था आप लोग, ठीक है। और इसके बीच जो है ये हमारा आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे मैंने बताया आपको इस्टोनिया, लातविया एंड लिथुनिया, ये तीनों जो है इस बाल्टिक कंट्रीज के साथ बाउंड्री शेयर करता है, पहला चीज़, ठीक है। इसीलिए इन तीनों कंट्रीज को बाल्टिक कंट्रीज कहा जाता है, बाल्टिक कंट्रीज। आप समझ गए इसको। इस इस्टोनिया का कैपिटल है टेलिन, इस लातविया का कैपिटल है रिगा, इस लिथुनिया का कैपिटल है विलनस। आप इस चीज़ को समझ गए। इसके अलावा देखिए बहुत से आदमी कंफ्यूज करते हैं कि ये बेलारूस जो है ये बाउंड्री शेयर करता है, फिर बेलारूस बाउंड्री शेयर नहीं करता है, इस बेलारूस का कैपिटल है। ओके, तो हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा, हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा इस चीज़ को देखिए। हमने सबसे पहले एक कंट्री पढ़ा जिसको हमने क्या बोला, आइसलैंड, कैपिटल रेकियाविक। सेकंड पढ़ा हमने नॉर्वे, कैपिटल ओस्लो। थर्ड हमने पढ़ा स्वीडन, कैपिटल स्टॉकहोम, एंड फिर फिनलैंड, कैपिटल हेलसिंकी। इसके अलावा हमने एक तो डेनमार्क पढ़ा इसके साउथ में, जो नॉर्वे आप बोल सकते हैं स्वीडन, इसका कैपिटल हमने कोपेनहेगन पढ़ा। और साथ ही साथ तीन बाल्टिक कंट्रीज, क्योंकि हमने स्कैंडिनेवियन कंट्रीज और हमने नॉर्डिक कंट्रीज तो देख लिया, ठीक है, इसमें सिर्फ ग्रीनलैंड का अंतर है। और अगर हम इस स्कैंडिनेवियन सॉरी बाल्टिक कंट्रीज की बात करें तो पहला आपका Estonia, second Latvia and third Lithuania. Capital है टेलिन, लातविया का रिगा एंड लिथुनिया का विलनियस। ये जो बेलारूस है ये बाउंड्री शेयर नहीं करता है बाल्टिक सी के साथ, इसका कैपिटल है इतना तो हमने देख लिया। फिर हम लोग कुछ देर बाद इसको रिवाइज करेंगे, आखिर तक आप लोगों को एक एक चीज़ मैं याद करवा दूंगा, आप लोग इसके लिए चिंता मत कीजिए, ठीक है। लेकिन पहले आप लोग थोड़ा भूल लीजिए, मैं आप लोगों को फिर से याद कराऊंगा। तब तक मैं आपको एक ब्लैंक मैप दे रहा हूँ, ठीक है। आप देखिए इसको मैंने क्या पढ़ा, आइसलैंड, ये मैंने क्या बताया, नॉर्वे, ये मैंने स्टॉकहोम, आइसलैंड का रेक्याविक, नॉर्वे का ओस्लो, ये स्वीडन का स्टॉकहोम, ये फिनलैंड हमने पढ़ा, फिनलैंड का कैपिटल क्या पढ़ा हमने, हेलसिंकी। ये डेनमार्क हमने पढ़ा, इसका कैपिटल मैंने आपको बताया अभी कोपेनहेगन। अब इसके आप साउथ में आइए तो आपको दिखेगा एक कंट्री जिसको हम लोग कह रहे हैं जर्मनी। ठीक है, मैं आप लोगों को इमेज दिखा रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा जूम, चलिए ठीक है, ये आप लोगों को जर्मनी दिख रहा है। अब देखिए जर्मनी किससे किससे बाउंड्री शेयर कर रहा है। सबसे पहले आप देखिए, एक तो आपको दिखेगा इधर पोलैंड, पहले कंट्री पे आप लोग कमांड बनाइए, ठीक है, फिर हम लोग कैपिटल पे कमांड बनाएंगे। तो जर्मनी का बाउंड्री किससे शेयर कर रहा है, पहला मैंने बताया पोलैंड, सेकेंड देखिए चेक रिपब्लिक, थर्ड देखिए ऑस्ट्रिया, फोर्थ देखिए स्विट्जरलैंड, फिफ्थ वन देखिए फ्रांस, सिक्स देखिए यहाँ पे आपको एक कंट्री और दिखेगा, ठीक है, जो कि इसमें दिख रहा है कि नहीं, यहाँ देखिए लग्जमबर्ग आपको लिखा हुआ दिख रहा है, ठीक है, लग्जमबर्ग एक दिखा। इसके बाद आपको यहाँ बेल्जियम दिखेगा और लास्ट वन आपको नीदरलैंड दिखेगा, ठीक है। आप समझ गए? तो थोड़ा सा आप लोग समय दीजिए, यहाँ पे आइए, क्या मैंने बताया, ये मैंने बताया जर्मनी, जर्मनी के इधर पोलैंड, ये चेक रिपब्लिक, ये ऑस्ट्रिया, ये स्विट्जरलैंड, ये फ्रांस, ये छोटा सा जो है छोटू, ये क्या बताया मैंने, लग्जमबर्ग, ये मैंने बताया बेल्जियम एंड ये एम्स्टर्डम जिसको, जिसका कैपिटल है, इसका नाम है <coughs> सॉरी, ठीक है, क्या मैंने कहा था मैं, हाँ ये फ्रांस मैंने बताया, इधर लग्जमबर्ग बताया और ऊपर जो है नीदरलैंड जिसका कैपिटल मैंने बताया एम्स्टर्डम। ओके, अब आप लोग टोटल कंट्रीज देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ऊपर डेनमार्क, टोटल नाइन कंट्रीज जो है वो जर्मनी के साथ बाउंड्री शेयर की है। अब इन सभी का हम लोग डिटेल्स देखते हैं। सबसे पहले आप लोग याद कीजिए, थोड़ा सा इरेज। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहला हमने क्या पढ़ा, अगर ये हमारा जर्मनी है तो इधर हमने पढ़ा पोलैंड जिसका कैपिटल है वारसो, ठीक है। हम लोग स्लाइड में ही देखते हैं इसको, ठीक है। ये देखिए इस पोलैंड का कैपिटल आपको दिखेगा वारसो। सेकेंड चेक रिपब्लिक, इसका कैपिटल है प्राग। थर्ड आप लोग आइए, जो मैंने बताया ऑस्ट्रिया, इसका कैपिटल है वियना।
तो दिखा वियाना, ये दिखा आपको वियाना। फोर्थ मैंने बताया ये स्विट्जरलैंड जिसका कैपिटल मैंने बताया बर्न। फिर मैंने बताया फ्रांस जिसका कैपिटल पेरिस। इस लग्जमबर्ग का कैपिटल तो लग्जमबर्ग ही होता है, लक्स जिसको हम लोग कहते हैं। जर्मनी में जो बगल है इसके में देखिए बेल्जियम, इसका कैपिटल है Brussels. And at lastly Netherland Amsterdam, और हमने यहाँ कोपेनहेगन पढ़ा ही। ठीक है, तो मैं एक एक करके यहाँ लिख रहा हूँ। तो जर्मनी जिसका मैंने पोलैंड बताया, कैपिटल वार्सो। ठीक है, सेकंड हम लोग आ रहे हैं इस जर्मनी का खुद कैपिटल जो है आप लोग याद कर लीजिए क्या है, बर्लिन। बर्लिन ये इसका कैपिटल है। ठीक है, सेकंड मैंने बताया पोलैंड जिसका कैपिटल मैंने बताया वार्सो। इसके बाद आप लोग देखिए चेक रिपब्लिक, कैपिटल प्राग। प्राग और पराग्वे में आप लोग कन्फ्यूजन नहीं कीजिएगा। पराग्वे हमने कहाँ पढ़ा था? हमने पराग्वे साउथ अमेरिका में पढ़ा था। थर्ड आइए, थर्ड क्या बताया मैंने, ऑस्ट्रिया कैपिटल वियना। फोर्थ आइए, ऑस्ट्रिया के बाद हमने पढ़ा स्विट्जरलैंड कैपिटल बर्न। उसके बाद हमने फ्रांस देखा जिसका कैपिटल है पेरिस। फिर हमने क्या देखा, Luxembourg capital Luxembourg, Belgium capital Brussels and Netherland capital Amsterdam. और ऊपर हमने जो साउथ में मैंने जो, मैंने जो बताया आपको क्या बताया, डेनमार्क कैपिटल। तो देख लीजिए एक के साथ हम लोग कितना कंट्रीज हम लोग देख लीजिए। अभी तक हमने इसके इतना के अलावा एक तो हमने आइसलैंड देखा था, ठीक है, हमने नॉर्वे देखा, हमने स्वीडन देखा था, हमने फिनलैंड देखा और हमने थ्री बाल्टिक कंट्रीज हमने देखा था। ठीक है, इतना तो आप लोग देख लीजिए। और उसके नीचे हमने और एक कंट्री जिसका कैपिटल मिन्स्क, बेलारूस, इतना हम लोगों ने देख लिया और सभी के हमने कैपिटल्स भी लगभग कर लिए। अब हम लोग आगे आते हैं और आगे आप देखिए, इस देखिए इस ऑस्ट्रिया के साथ एक कंट्री है जो कि बाउंड्री शेयर कर रहा है। ठीक है, ये ऑस्ट्रिया आपको दिख रहा है, इसके साथ एक कंट्री है जो कि बाउंड्री शेयर कर रहा है, इसका नाम है हंगरी। अब आप लोग इस हंगरी को लीजिए। सबसे पहले मैंने जर्मनी को लिया था और आपको जर्मनी का मैं बोझ दूँगा नाइन कंट्रीज का आपको बताना है, तो आप आराम से बता दीजिए। अब मैं हंगरी ले रहा हूँ। अब हंगरी का कैपिटल है बुडापेस्ट, आपको यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, अब हंगरी के आप साउथ में चल जाइए सबसे पहले, तो आपको दिखेगा स्लोवाकिया, और इस स्लोवाकिया का कैपिटल है ब्राटिस्लावा। क्या है? ब्राटिस्लावा। एक एक करके सब याद होगा, आप लोग थोड़ा सा मुझे समय भी दीजिए। ठीक है, मैं अभी तो आपको इंट्रोडक्शन करवा रहा हूँ एक एक कंट्री के साथ और एक एक कैपिटल्स के साथ। सेकेंड है रोमानिया, ठीक है, क्या है? रोमानिया, कैपिटल है बुचारेस्ट। ठीक है, ये देखिए मैंने आपको कहाँ दिखाया, हंगरी। ठीक है, थर्ड वन आप लोग आइए, थर्ड वन कैपिटल हम लोग हंगरी का देखते हैं। सबसे पहले मैंने क्या बताया था अभी, एक तो बताया स्लोवाकिया, ठीक है, जिसका कैपिटल क्या मैंने बताया आपको, Bratislava. Second one is Romania, जिसका कैपिटल मैंने आप लोगों को बताया बुचारेस्ट। ठीक है, ये दो चीज़ हम लोगों ने अभी देखा। इस रोमानिया के ऊपर देखिए ये हंगरी है, ये हंगरी का बाउंड्री ये यूक्रेन के साथ टच कर रहा है और यूक्रेन का कैपिटल है कीव। तो तीन चीज़ हमने देख लिया, स्लोवाकिया, यूक्रेन, रोमानिया। और देखिए यहाँ आपको सर्बिया देखने को मिलेगा। इस सर्बिया का कैपिटल है, सर्बिया का कैपिटल आप लोग बताइए, आपको देखने को मिलेगा। मैं आपको नीचे दिखा रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा यार समय दो क्योंकि बहुत सारी एंट्रीज इस मैप में भी नहीं है, तो मुझे दूसरा मैप भी आप लोगों के लिए लाना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं सर्बिया खोज रहा हूँ। यहाँ बेलग्रेड मुझे कहीं लिखा हुआ, हाँ बेलग्रेड ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है, देखिए बेलग्रेड, तो ये तो एक तो मैंने बताया, ठीक है। फिर आप देखिए आपको दिखेगा हंगरी के साथ देखिए ये क्रोएशिया बाउंड्री शेयर कर रहा है। क्रोएशिया का नाम आप लोग जो फुटबॉल हुआ था कुछ एक साल पहले उसमें आपने सुना होगा, ठीक है, फाइनल में पहुंची थी। इसका कैपिटल है ज़ाग्रेब। एंड आफ्टर that एक तो हमने स्लोवाकिया पढ़ा एंड नेक्स्ट वन स्लोवेनिया। क्या बताया मैंने, स्लोवेनिया। इसका कैपिटल है जुबलियाना। क्या है, जुबलियाना, एल से स्टार्ट होता है जुबली। ठीक है, तो हमने, मैं आपको ब्लैंक मैप ला रहा हूँ और ब्लैंक मैप में आप लोगों को बताना है कि हंगरी कौन सा है, हंगरी। ठीक है, इसमें से आप बताइए, क्योंकि देखिए हंगरी को आप पहचान लीजिएगा तो लगभग लगभग सारी चीज़ें आप लोग पहचान जाइएगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ये रीजन जो है ये हंगरी है, जो कि किससे बाउंड्री शेयर कर रहा है, एक तो ऑस्ट्रिया से बाउंड्री शेयर कर रहा है, मैंने आपको बताया था। इसके ऊपर स्लोवेकिया, ठीक है, स्लोवेकिया के साथ कर रहा है। इधर जो है यूक्रेन के साथ कर रहा है, कर रहा है ना। इधर जो है रोमानिया के साथ कर रहा है, ये सर्बिया के साथ कर रहा है, ये क्रोएशिया के साथ कर रहा है और ये स्लोवेनिया के साथ कर रहा है। मीन्स मैं यहाँ एस लिख रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो टोटल जो है ये सात के साथ कर रहा है। और प्लस हमने खुद ऑस्ट्रेलिया को देखा तो यहाँ हमने आठ देखा, एक हमने जर्मनी देखा था और उसके साथ नाइन कंट्रीज हमने देखा था वहाँ, तो हमने वहाँ पे कितना दस भी देख लिया, तो अठारह कंट्रीज देख लिया। और ऊपर हमने चार इधर देखा और प्लस तीन जो है बाल्टिक कंट्रीज। ये आइसलैंड के साथ हमने देखा था ना, आइसलैंड, नॉर्वे, आपका स्वीडन एंड आपका फिनलैंड, और इधर तीन बाल्टिक कंट्रीज हमने देखा था। और उसके अलावा क्या बेलारूस भी देखा था जिसका मिन्स्क, तो कितना प्लस और वन कर दीजिए तो चार तीन सात एक आठ, मीन्स टोटल हमने कितना देख लिया अभी तक, ट्वेंटी सिक्स कंट्रीज़ को हमने देख लिया, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि ये ऑस्ट्रिया, एक सेकेंड सॉरी, ये जो है आपका दूसरा कलर कर रहा हूँ ग्रे ब्लैक से, ठीक है, ये जो है हंगरी है, ठीक है। तो क्या Hungary and check Republic boundary share कर रहा है, आप बता सकते हैं? ये चेक रिपब्लिक है, नहीं कर रहा है। क्या हंगरी एंड पोलैंड कर रहा है? वार्सो नहीं कर रहा है। चेक रिपब्लिक प्राग नहीं कर रहा है। यस, ऑस्ट्रिया कर रहा है, ठीक है। ये जो है स्विट्जरलैंड का बर्न, ये जर्मनी के साथ करता है। हंगरी तो काफ़ी दूर है। इन सभी चीज़ों को आप लोग समझ गए होंगे। फ्रांस भी मैंने आपको बता दिया। इधर इधर लग्जमबर्ग, ठीक है, इधर क्या है ये बेल्जियम, और इधर जो है ये आपका नीदरलैंड जिसका एम्स्टर्डम है, और डेनमार्क है। इन सभी चीज़ों को हमने देखा था। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, मुझे एक इमेज निकालने दीजिए, ठीक है, थोड़ा सा मुझे आप लोग समय दीजिए, एक एक करके मैं थोड़ा सा आप लोग को दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिए, ठीक है, मैंने आपको बताया था ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड नहीं, ये ऊपर ग्रीनलैंड सी है, ये आइसलैंड है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा capital Reykjavik. Second Norway capital Oslo, third one Sweden capital Stockholm. सब चीज़ मैंने आप लोगों के लिए उपलब्ध कराया हुआ है, आप लोग को बिल्कुल दिक्कत, सब ये सभी चीज़ें जो है आपके पीडीएफ सेक्शंस में पूरे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये जो मैंने आपको बताया हेलसिंकी जो कि फिनलैंड का है। अब मैं आपको डेनमार्क दिखा रहा हूँ, ये है हमारा डेनमार्क, कैपिटल कोपेनहेगन, ठीक है, आपको यहाँ दिखेगा, ठीक है, कोपेनहेगन यहाँ। इसके बाद में आपको जर्मनी दिखाने वाला हूँ, ठीक है, और जर्मनी का कैपिटल बर्लिन, ठीक है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पे सिटीज़ भी है, जैसे हम्बर्ग, ठीक है, और मैं आपको दिखा रहा हूँ बहुत सारे इंपॉर्टेंट सिटी, आपने हमेशा नाम सुना होगा। एक तो आपने म्यूनिच सुना होगा, म्यूनिक क्या सुना है कि नहीं सुना है आपने? बिल्कुल सुना होगा। एक है इसेन, ठीक है, आफ्टर that एक तो बोन सिटी, ठीक है, बोन सिटी यहाँ पे आता है। फ्रैंकफर्ट आप देखिए, ये इंपॉर्टेंट एक सिटी फ्रैंकफर्ट, ठीक है। चलिए, तो देखिए ये जो हम्बर्ग है, ये हम्बर्ग क्यों फेमस है? ये एक्चुअली एक तो यहाँ पे एल्वे रिवर जो है इससे रिलेशन है आपका, जो मैं आप लोगों को फिजिकल मैपिंग्स में पढ़ाऊंगा। रिवरियन पोर्ट है यहाँ पे। एसन जो है उसको रूहर वैली भी कहा जाता है, क्योंकि हम लोग अगर यहाँ के मैपिंग देखेंगे, इंडिया के मैपिंग जो हम लोग के साथ चल रहा है उसमें मैंने आपको बताया था रूहर वैली। रूहर वैली किसको कहा जाता है? दामोदर के छोटा नागपुर प्लेटू को कहा जाता है, कहा जाता है ना। फ्रैंकफर्ट इसका ट्रेडिंग सेंटर है। म्यूनिच मैंने जो बताया वो एक्चुअली म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। चलिए, तो इन सब चीज़ों को आप लोग लगभग तो देख लिए होंगे। आपको बोन मैंने बताया था, यहाँ देखिए बोन है, ठीक है। ये इन्वायरमेंट में आप लोगों ने पढ़ा होगा बोन कन्वेंशन, ये सभी चीज़ें। अब नेक्स्ट वन, ठीक है, ये जर्मनी देख लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत है। इधर पोलैंड, इधर चेक रिपब्लिक, इधर ऑस्ट्रिया, ठीक है, इधर स्विट्जरलैंड। ये जो मैं आपको दिखाने चाह रहा था यहाँ पे देखिए, इधर ऑस्ट्रिया दिखा, इधर लिंचस्टीन दिखा, सॉरी स्विट्जरलैंड। इसके बीच आपको एक कंट्री दिखेगा जिसका नाम है लिंचस्टीन, ठीक है। क्या मैंने बताया? लिन, एल आई ई, लिंचस्टीन। इसका कैपिटल है वदूज, वदूज, ठीक है। ये जो है खुद में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये एक डबल लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। अब आप लोग पूछिएगा क्या ये डबल लैंडलॉक कंट्री क्या है, तो आपको पता होगा landlock country. Landlock country means उसका बाउंड्री किसी के साथ, किसी सी के साथ, किसी ओशियन के साथ शेयर नहीं करता। मीन्स डबल लैंडलॉक क्या हुआ कि ये एक ऐसा कंट्री है जो कि जो कि बहुत सारे लैंडलॉक कंट्री के साथ जो है वो बाउंड्री शेयर करता है। मीन्स देखिए इधर आपका सी हुआ, इधर आपका सी हुआ, कोई मान लीजिए कंट्री है, दो कंट्री जो कि सी के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता, और इस जो है ये दोनों लैंडलॉक के बीच में अगर एक कोई कंट्री है, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगी? डबल लैंडलॉक। अगर आप पूरे वर्ल्ड में देखिएगा तो दो लैंडलॉक कंट्री, एक तो मैंने आपको बताया लिंचिस्टीन जिसका कैपिटल मैंने क्या बताया, वदूज। इसके अलावा जब हम लोग एशिया पढ़ेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे उज्बेकिस्तान, वो सेकेंड जो है वो वर्ल्ड का लैंडलॉक कंट्री है। ओनली दो ही है, एक लिंचिस्टीन एक उज्बेकिस्तान, इसीलिए यह इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, और हमने देखा कि देखिए Germany, Denmark, Poland, check Republic, Austria, Switzerland, France, Luxembourg, Belgium and Netherland, इन सभी के साथ बाउंड्री शेयर कर। डेनमार्क का कैपिटल कोपेनहेगन, पोलैंड का कैपिटल वार्सो, चेक रिपब्लिक का कैपिटल प्राग, प्रागवे अलग है, ऑस्ट्रिया कैपिटल वियना, स्विट्जरलैंड का कैपिटल बर्न, फ्रांस का कैपिटल पेरिस, लग्जमबर्ग का कैपिटल लग्जमबर्ग, बेल्जियम का कैपिटल ब्रुसेल्स एंड नीदरलैंड का कैपिटल एम्स्टर्डम। ठीक है, इतना आप लोग देख लिए। अब आप लोग नेक्स्ट आइए, ये आप लोग का है पोलैंड, जिसका कैपिटल है वार्सो। ठीक है, हमने यह सब चीज़ देखा था। हमने चेक रिपब्लिक देखा था और चेक रिपब्लिक का कैपिटल है प्राग। ठीक है, ये है क्या, ऑस्ट्रिया, कैपिटल वियना, आपको पता होगा। ठीक है।
नेक्स्ट है फ्रांस, कैपिटल पेरिस, बहुत आसान है, आपको याद होगा। ये इंपॉर्टेंट एक सिटी है Zurich city, Munich city and Zurich में आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। म्यूनिक सिटी जो है वो कहाँ पे है? फ्रांस में। नेक्स्ट वन, एक सेकेंड, फ्रांस हमने देख लिया, ठीक है, आपको यहाँ दिख रहा होगा कैपिटल पेरिस। एक चीज़ मैं दिखाना चाहता हूँ, वो यहाँ नहीं दिख रहा है, चलिए नेक्स्ट मैं दिखाऊंगा। फिलहाल आप बेल्जियम कैपिटल ब्रुसेल्स याद रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बेल्जियम के पास देखिए आपको यहाँ लग्जमबर्ग आपको दिखेगा, मैंने आपको बताया था लग्जमबर्ग है ना, कंट्री लग्जमबर्ग ही है। अब इसको देखिए, ये क्या है? नीदरलैंड, कैपिटल एम्स्टर्डम, ये बेल्जियम ही है, कैपिटल ब्रुसेल्स है, ठीक है। नीदरलैंड देखिए इसके ऊपर में है, नीदरलैंड में आप लोगों के लिए ला रहा हूँ, देखिए एम्स्टर्डम नीदरलैंड का कैपिटल है। आगे देखिए ये जो है, जो मैं आपको दिखा रहा था लिंचस्टीन, कैपिटल है वदूज, ये खुद में एक डबल लैंडलॉक कंट्री है। इस साइड से आपको स्विट्जरलैंड और इस साइड से आपको ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं, वो है इटली। सबसे पहले तो आप देख लीजिए इटली का कैपिटल क्या होता है, ठीक है, और सेकंड हम मैं दिखा रहा हूँ इटली का लोकेशन। ये दो चीज़ हम लोग अभी देखने वाले हैं। एक तो इटली का कैपिटल है रोम, लोगों ने सुना होगा। ब्लैंक मैप में, ब्लैंक मैप नहीं, मैं आपको यहाँ पे इसका दिखा रहा हूँ थोड़ा सा, एक सेकंड, इसमें नहीं ये, ठीक है। ये जो पोर्शन है देखिए, ये जो है ये क्या है? इटली है, ठीक है। आपको दिख गया इटली, बहुत सारे सी के साथ बाउंड्री शेयर करता है। सभी चीज़ों को हम देखेंगे। इधर आपका मेडिटेरियन सी है, ठीक है, इन सभी चीज़ों को हम लोग देखने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए आप ये देख लीजिए कि इटली जिसका कैपिटल रोम है। अब इटली के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उन सभी चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले एक इसका आइलैंड है जिसको हम लोग कह रहे हैं सिसिली आइलैंड। फिगर मुझे निकालने दीजिए, थोड़ा जूमिंग फिगर, ठीक है। ये जो है इसका है क्या है? सिसिली आइलैंड। पहला चीज़ आपने देखा, इस सिसिली आइलैंड के ऊपर में आपको लिपारू आइलैंड दिखेगा। इस इमेज में वो नहीं है दिख रहा है, लेकिन ऊपर में Lipari island. And third one is Sardinia island. ये तीन आइलैंड मैंने आपको बताया। पहला तो सिसिली आइलैंड, दूसरा मैंने आपको बताया Lipari island, and third one मैंने बताया क्या, सार्डिनिया आइलैंड। ये सार्डिनिया के ऊपर में देखिए आपको कोर्स, कोर्सिका दिखेगा, लेकिन ये किसका टेरिटरी है? ये यहाँ देखिए इधर फ्रांस दिख रहा है आपको, ये फ्रांस का टेरिटरी है कोर्सिका आइलैंड, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं इस देखिए इस फ्रांस में, सॉरी इस इटली में कैपिटल तो मैंने रोम बताया, इसके बीच आपको दो लैंडलॉक कंट्रीज दिखने को मिलेगा। मैं जूम कर रहा हूँ, वो यहाँ नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं, आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये तो स्पेन है, ये देखिए, एक तो है वेटिकन सिटी, ये आपको क्या रोम दिखा, ठीक है। इससे जो है ये तो टोटली बाउंड्री एक तरह से लैंडलॉक है। And second one, second one मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए सैन मारिनो, ठीक है। क्या मैंने बताया? सैन मारिनो। ये मैंने आपको दो लैंडलॉक कंट्रीज आपको बताया। तो इसके बीच में मैं आपको दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे इटली फिर से निकालने दीजिए, ठीक है। ये जो है आपका अप्रोक्सीमेटली इन सभी रीजन्स में, ये रोम के बाद जो है ये आपको वेटिकन सिटी यहाँ पे मिलेगा, सैन मैरिनो, ठीक है। तो अगर कैपिटल की बात करें तो हम लोग थोड़ा इस रीजन्स के कैपिटल्स को भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। मैंने क्या बताया आपको, सबसे पहला Vatican City, capital Vatican City ही है, San Marino capital San Marino ही है। अगर हम इटली के आइलैंड्स की बात करें तो एक मैंने क्या बताया सिसिली आइलैंड, दूसरा मैंने बताया लिपारी आइलैंड, तीसरा सार्डिनिया आइलैंड। आप देखिए ये कोर्सिका आइलैंड जो मैंने आपको बताया वो किसका टेरिटरी है, वो फ्रांस का टेरिटरी, ठीक है। तो हमने इतना पढ़ लिया। क्या आप इस इमेज में आप देख के आप बता सकते हैं कि यदि ये फ्रांस है तो ये इटली है, ये आपका सिसिली आइलैंड है, ये आपका सार्डिनिया है, इसके ऊपर कोर्सिया आइलैंड, सॉरी इसके ऊपर लिपारी आइलैंड मिलेगा, ये कोर्सिका आइलैंड मिलेगा। अब देखिए फ्रांस से इधर आ जाइए, आपको एक तो स्पेन दिखने को मिलेगा, एक पोर्तुगल, ठीक है, दिखने को मिलेगा। इस स्पेन का कैपिटल क्या है? मैड्रिड, और पुर्तगाल का कैपिटल लिस्बन। इतना तो आपको बेसिक पता होगा, ठीक है। चलिए अगर आप बताइए ये जर्मनी है तो ये क्या हुआ? पोलैंड। ये क्या है? चेक रिपब्लिक। ये क्या है? ऑस्ट्रिया। ये क्या है? स्विट्जरलैंड। इसके बीच आपको एक छोटा सा छोटू मिलेगा, ठीक है, आपको दिख रहा है यहाँ देखिए, ये, ये है लिंचस्टीन। उसके बाद आपको फ्रांस दिखेगा कैपिटल, आप लिंचस्टीन का कैपिटल वदूज याद रख लीजिए, फ्रांस का पेरिस याद रख लीजिए। यहाँ जो आपको मैं जूम कर रहा हूँ आपको ये जो है लग्जमबर्ग देखने को मिलेगा, ये आपको बेल्जियम देखने को मिलेगा जिसका कैपिटल ब्रुसेल्स है, ये आपको नीदरलैंड देखने को मिलेगा जिसका कैपिटल एम्स्टर्डम है, और साथ ही साथ आपको ऊपर जो है डेनमार्क जिसका कोपेनहेगन। यदि आप इधर देखिए, ठीक है, तो आप ऑस्ट्रिया पहचान रहे हैं, कलर चेंज, ऑस्ट्रिया पहचान रहे हैं, इस ऑस्ट्रिया के साथ ये जो है हंगरी बाउंड्री शेयर कर रहा है। अब यहाँ से आप कहानी शुरू कर दीजिए। ये आपका स्लोवेकिया, ये आपका यूक्रेन, ठीक है। स्लोवेकिया कैपिटल, स्लोवेकिया बोल रहे, यूक्रेन कैपिटल क्या है? कीव। ये तो आपने पढ़ा होगा कि स्लोवेकिया, सॉरी यूक्रेन कैपिटल मैंने आपको बताया कीव, ठीक है। इसके अलावा स्लोवेकिया जिसका कैपिटल है ब्राटिस्लावा, ये स्लोवेकिया कहाँ गया? हाँ, ये स्लोवेकिया कैपिटल ब्राटिस्लावा, ठीक है। उसके नीचे चलाइए आप तो आपको रोमान रोमानिया दिखे मिल दिखेगा जिसका कैपिटल है बुचारेस्ट। फिर आपको सर्बिया देखने को मिलेगा, कैपिटल है बेलग्रेड। फिर आपको यहाँ देखिए ये सी शेप है, ये क्रोएशिया देखने को मिलेगा, capital Zagreb. And at lastly इधर तो मैंने स्लोवेकिया बताया था, इसके जस्ट ये देखिए इधर स्लोवेकिया, इधर स्लोवेनिया। स्लोवेनिया का कैपिटल है आपका जुबलीजाना, ठीक, आपको मैंने बताया था। चलिए इतना तो आपने देख लिया, मैंने स्पेन भी आपको दिखा दिया, मैंने आपको पुर्तगाल पुर्तगाल भी दिखाया है। अब आपको मैं दो चीज़ और दिखा रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखिए, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको एक तो आपको दिखेगा, देखिए कैपिटल सबसे पहले देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ देखिए ये दिख रहा है, अब आप लोग इसको उठाएं। मैंने सबसे पहले क्या उठाया था? जर्मनी उठाया था, फिर मैंने क्या उठाया? हंगरी उठाया। अब इसके बाद मैं मैसेडोनिया उठा रहा हूँ और इस मैसेडोनिया का कैपिटल है स्कोप्जे, ठीक है, स्कोप्जे याद हो गया। अब मैं आपको जो दिखा रहा हूँ वो देखिए, इसके ऊपर देखिए आपको देखने को मिलेगा कोसोवा, ठीक है, नॉर्थ में नहीं दिख रहा है तो मैं आपको दूसरा इमेज दिखा, बेलारूस तक ही दिख रहा है और कोई इमेज है, ब्लैंक मैप निकाल रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे समय दीजिए आप, ठीक है। देखिए ये जो है दिख रहा है, ये है स्कोप्जे, सॉरी ये है कोसोवा जिसका कैपिटल है प्रिस्टिना, ठीक है। सेकेंड है मैसेडोनिया मैंने बताया जिसका कैपिटल मैंने आपको बताया स्कोप्जे। फिर आप ले लीजिए बुल्गारिया, जिसका कैपिटल पे क्या है? सोफिया, ठीक है। इसके बाद आपको दिख रहा होगा ग्रीस, ये है ग्रीस, इस ग्रीस का कैपिटल है एथेंस, ठीक है। फिर देखिए अल्बानिया आपको दिख रहा है, इस अल्बानिया का कैपिटल है तिराना। एंड आप देखिए हो गया ख़त्म, क्योंकि देखिए मैंने आपको मैसेडोनिया बोला तो एक तो स्कोप्जे बताया, एक बुल्गारिया बताया, एक ग्रीस बताया, एक अल्बानिया बताया। अब यहाँ पे दो बच गया है, एक तो मोंटेग्रो बच गया, एक बोस्निया एंड हर्जेगोविना बच गया। तो इस मोंटेग्रो का कैपिटल है पोडगोरिका एंड इस हर्जेगोविना कैपिटल है साराजीवो। मैं आपको दिखा रहा हूँ, फिर से आप लोग वेट, ठीक है। देखिए स्कोप्जे आपको दिखा, आपको यहाँ सोफिया दिख रहा है बुल्गारिया का, ग्रीस का एथेंस, ठीक है, ये अल्बानिया का तिराना, पोडगारिका, मोंटे मोंटेग्रो का, एंड ये बोस्निया एंड हर्जेगोविना का साराजीवो। तो आप लोग इतना याद कर लिए, मैं आपको रिवा-, रिवाइज करवा रहा हूँ, सब चीज़ याद हो जाएगा, आप लोग बिल्कुल टेंशन एक एक करके। चलिए ठीक है, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग आते हैं हंगरी से। हंगरी मैंने बताया, और हंगरी के ऊपर मैंने क्या बताया आपको, स्लोवाकिया, कैपिटल ब्राटिस्लावा। आप लोग लिखिए, मेरे साथ साथ लिखिए, और आप लोग दिमाग लगाइए कि क्या किस तरह से कंट्रीज हो सकती है। आप लोग जैसे कि हंगरी उठाइए, हंगरी के बाद बताइए स्लोवाकिया होगा, फिर हम क्या होगा यूक्रेन कैपिटल कीव, फिर रोमानिया, मैं लिख रहा हूँ यूक्रेन कैपिटल कीव, फिर रोमानिया कैपिटल बुचारेस्ट, फिर मैंने क्या बताया सर्बिया कैपिटल बेलग्रेड, फिर मैंने बताया क्रोएशिया कैपिटल जगरेब, फिर बताया स्लोवेनिया कैपिटल जुबलीजाना, जुबलियाना, एंड लास्ट जो मैंने बताया ऑस्ट्रेलिया के साथ बाउंड्री शेयर ही कर रहा है, जिसका मैंने बताया वियना। यदि आप फिर उठा लीजिए, आप यहाँ पे बताइए, एक मैंने क्या उठाया मैसेडोनिया कैपिटल स्कोप्जे, अब यहाँ से मैंने फिर से उठा लिया कोसोवा कैपिटल प्रिस्टान Pristina, Bulgaria capital Sofia, Greece capital Athens and Albania capital Tirana, ठीक है। और इसके साथ सर्बिया के साथ तो बाउंड्री शेयर कर ही रहा है ये बेलग्रेड के साथ, ठीक है। दो किसके साथ नहीं कर रहा है, यहाँ पे दो है, एक तो है जिसको हम लोग बोले Montenegro capital Podgorica, and last one is Bosnia and Herzegovina जिसका साराजीवो, और इसके ऊपर आप देखिएगा तो क्रोएशिया है, ठीक है। और इसके क्रोएशिया के बाद क्या आपको मिलेगा स्लोवेनिया, ऊपर जो है आपको देखिए यहाँ स्लोवेनिया है, ऊपर स्लोवेकिया है। इस तरह से आप लोग दिमाग लगाइए, लगभग चीज़ें हमने कर लिया है। तो अब ब्लैंक मैप देखिए, ब्लैंक मैप में मैं आप लोगों को एक बार बता रहा हूँ।
क्या दिख रहा है ये आपको? ये देखिए, Iceland capital Reykjavik, Norway capital Oslo, Sweden capital Stockholm, Finland capital Helsinki, Denmark capital Copenhagen, Germany capital Berlin, Warsaw Poland का है, चेक रिपब्लिक का प्राग है, ऑस्ट्रिया कैपिटल वियना, यहाँ पे हमने पढ़ा लिंचस्टीन कैपिटल वदूज, फिर हमने पढ़ा ये स्विट्जरलैंड कैपिटल बर्न, ये क्या पढ़ा हमने, फ्रांस पढ़ा कैपिटल पेरिस, यहाँ पे हमने लग्जमबर्ग पढ़ा कैपिटल लग्जमबर्ग, ऊपर बेल्जियम पढ़ा कैपिटल ब्रुसेल्स, एंड इधर हमने क्या पढ़ा, नीदरलैंड कैपिटल एम्स्टर्डम। इतना हमने कर लिया। हमने इधर स्पेन पढ़ा था capital Madrid, Portugal capital Lisbon, Italy capital Rome. ठीक है, इधर हमने कुछ आइलैंड्स पढ़ा था, सिसिली आइलैंड्स पढ़ा था कि नहीं, इधर सार्डिनिया, इधर ऊपर में क्या पढ़ा था बताइए, कोर्सिका। ठीक है, और इसके ऊपर लिपारू आइलैंड भी हमने पढ़ा था। इतना तो आप लोग देख लीजिए। ठीक है, और इसके अंदर दो हमने पढ़ा छोटू। ठीक है, एक तो ये देखिए आपको वेटिकन सिटी, एक आप इसको देखिए वो जो दिख रहा है, और जूम कर रहा हूँ। ठीक है, सैन मैरिनो, इन इतना तो हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग इधर आ रहे हैं, इस ऑस्ट्रिया के साथ जो बाउंड्री शेयर कर रहा है इसको हम कह रहे हैं हंगरी। ठीक है, ठीक है, हंगरी का कैपिटल हमने पढ़ा। ठीक है, चलिए बुडापेस्ट हमने पढ़ लिया। फिर हम आ रहे हैं स्लोवेकिया, कैपिटल ब्राटिस्लावा। इधर आप देखिए यूक्रेन कैपिटल कीव, यहाँ देखिए रोमानिया कैपिटल बुचारेस्ट। फिर हमने इसको पढ़ा सर्बिया कैपिटल बेलग्रेड, ये सी जो है इसको हमने पढ़ा क्रोएशिया कैपिटल जेग्रेब, एंड इसको पढ़ा स्लोवेनिया कैपिटल जुब्लियाना। ठीक है, इसके बाद हमने किसको उठाया, हमने उठाया यहाँ आप जूम, ठीक है, हमने उठाया मैसेडोनिया को, उठाया ठीक है। अब मैसेडोनिया के ऊपर देखिए आपको दिखेगा कोसोबा, कैपिटल प्रिस्टाना, प्रिस्टियाना, तो देखिए आप ये क्या हुआ, बुल्गारिया कैपिटल सोफिया, ये हुआ ग्रीस कैपिटल एथेंस। अब इधर देखिए अल्बानिया है ना, कैपिटल तिराना। अब दो मैंने बताया बाउंड्री जो शेयर नहीं कर रहा है, तो अब याद कर लीजिए मोंटेग्रो कैपिटल पोडगारिका, एट लास्टली ये Bosnia and Herzegovina capital Sarajevo. के साथ लगभग हमने सब चीज़ देख ली, देख लीजिए कितना बढ़ा गया। हाँ, इसके अलावा हमने ये बाल्टिक सी पढ़ा था यहाँ पे, है ना, और बाल्टिक सी में हमने तीन को पढ़ा था। एक तो हमने सबसे ऊपर से बताइए आप लोग, ठीक है, मैं ऊपर से पूछ रहा हूँ, यहाँ से आप बताइए। एक तो हमने पढ़ा लिथुनिया, ठीक है, एक हमने पढ़ा ये क्या पढ़ा लातिवा, ठीक है, और एक पढ़ा हमने टोटल जो है तीन पढ़ा, एक हमने पढ़ा इस्टोनिया, तीन हमने पढ़ा, तीनों कैपिटल बताइए, इस्टोनिया का टेलिन, लातिवा का रिगा एंड लिथुनिया का विलनियस। मैं फिर से दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, यहाँ देखिए, ठीक है, सबसे पहले इस्टोनिया कैपिटल टेलिन, ये क्या है Latvia capital Riga and Lithuania capital Vilnius, और बेलारूस का मिन्स्क। मीन्स क्या आप यहाँ पे बता सकते हैं, एक दो तीन, ठीक है। आप सबसे पहले देखिए इसको नॉर्थ टू साउथ अरेंजमेंट आप लोग याद रखिए, ठीक है, इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे ऊपर है ये क्या है, इस्टोनिया है, क्या है Estonia, capital Tallinn, Latvia capital Riga और Lithuania capital Vilnius, Belarus capital Minsk. ये रीजन जो देख रहा है ये रूस का ही रीजन है, मीन्स ये एशिया का पोर्शन आता है, ये रूस का टेरिटरी है, ठीक है। तो हमने यहाँ देखिए इतना तो हमने देख लिया, ये भी हमने देखा अभी मिन्स्क देखा ना बेलारूस का। अब बच क्या गया, तो बचा है एक, इसको पढ़िए आप लोग, ठीक है। ये है मोल्डोवा, क्या मैंने बताया मोल्डोवा, कैपिटल है चिसनाउ, ठीक है। तो लगभग हमने सारे कंट्री, एक तो मेरा बच गया, देखिए यूके, इसको मत भूलिए, ठीक है। यहाँ पे हम लोग अब आते हैं, इसके लिए मैं एक फिगर निकाल रहा हूँ, आप लोग मुझे थोड़ा सा समय दीजिए, ठीक है, आपको ये पूरा कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। थोड़ा सा एक करके हम लोग तब तक आते हैं, ठीक है।
ग्रीस हुआ, लिया है कि नहीं लिया थोड़ा सा देख रहा हूँ, बोस्निया है ये, ये देखिए थोड़ा सा मैं आपको तब तक बता भी रहा हूँ तब तक साथ ही साथ, ठीक है। यह बोस्निया एंड हर्गोवेनिया है, और देख सकते हैं साराजेवो, इसको देखिए आप लोग, ठीक है। ये स्लोवेनिया है, कैपिटल जुबलीजाना, इसको देखिए आप लोग, ये क्या है, क्रोएशिया, सी शेप का वो दिख रहा है, कैपिटल ज़ाग्रेब, ठीक है। जो मैं खोज रहा हूँ मुझे मिल नहीं रहा है एक्चुअली। सर्बिया, ये तो आप लोग सैन मेरिनो आप लोगों को बताया था मैंने। इम्पोर्टेंट जो है वो यूके, शायद मैंने इसका इमेज नहीं लिया है, मिल गया। देखिए ये आपको दिख रहा है यूनाइटेड किंगडम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ यूनाइटेड किंगडम की। अब यूनाइटेड किंगडम में आप लोग समझिए, ठीक है, आपको इस रीजन्स में आपको तीन चीज़ें देखने को मिलेगी, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, एक सेकेंड। सबसे पहला जो है आप लोग यहाँ पे आइए, ये जो पोर्शन है, ठीक है, ये पोर्शन एक दो तीन चार पाँच, पाँच पोर्शन आपको दिखा। पाँच पोर्शन में इसको टोटल डिवाइड हम लोग कर रहे हैं और हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखिए स्कॉटलैंड, ठीक है, पहला मैंने बताया कि आपको स्कॉटलैंड। सेकंड देखिए इंग्लैंड, ये है इंग्लैंड का रीजन, ठीक है। थर्ड है वेल्स, थोड़ा मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, वेल्स दिखा, ये आपको दिखेगा नॉर्थर्न आयरलैंड, दिख गया। And fifth one is Ireland. अब मैं जो आपको बता रहा हूँ उसको आप लोग समझिए। <coughs> स्कॉटलैंड ऊपर, एक सेकेंड, स्कॉटलैंड, ठीक है, हरा स्कॉटलैंड देखा। सेकंड ये England and third Wales. Scotland plus England plus Wales, इन तीनों को अगर आप मिला दीजिएगा तो आपको मिलेगा ब्रिटेन। तो ये क्या कहलाएगा, ब्रिटेन, ओके। और प्लस अगर इसमें आप नॉर्थर्न आयरलैंड मिला दीजिएगा, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा यूनाइटेड किंगडम। क्या मिल जाएगा, यूके, ये आप समझ गए, ये सभी को यूनाइट किया गया है, इसीलिए किसको किसको किया गया है, स्कॉटलैंड को, इंग्लैंड को, वेल्स को और नॉर्थर्न आयरलैंड को। तो इन सभी का कैपिटल्स हम लोग देख लेते हैं। स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड का एडिनबर्ग है, जूम कर रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, एडिनबर्ग आपको दिखेगा। ये आपको जो इंग्लैंड दिख रहा है इसका आसान है, कैपिटल लंदन है। थर्ड जो है आपको दिखेगा वेल्स, कैपिटल है कार्डिफ, एंड साथ ही साथ नॉर्थ आयरलैंड कैपिटल है बेलफास्ट। ठीक है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, एक एक करके आप लोग देखिए। Scotland capital Edinburgh, England capital London, Wales capital यह है कार्डिफ। इन तीनों को मिला के मैंने क्या बताया आपको, बनेगा ब्रिटेन। ठीक है, और यदि आप इसमें और प्लस कर देंगे नॉर्थर्न आयरलैंड तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा वो मिलेगा यूके, ये फोर मिला के। इसके बाद आप देखिए इधर आयरलैंड आपको दिखेगा, कैपिटल है डबलिन। चलिए, तो लगभग हमने सारे चीज़ों को देख लिया है। ठीक है, हमने स्पेन का कैपिटल मैड्रिड देखा, पुर्तगाल कैपिटल लिस्बन देखा, तो इन सभी चीज़ों को हमने देखा। चलिए मैं थोड़ा सा ब्लैंक मैप आप लोगों के लिए ला रहा हूँ, तो हम लोग थोड़ा उसमें practice करेंगे और हम लोग इस लेक्चर को धीरे धीरे समाप्त करेंगे। देखिए ये आपको इटली का रीजन दिख रहा है, ठीक है, इधर एड्रियाटिक सी है, हम लोग सी में इसको पढ़ने वाले हैं। इधर आपको स्लोवेनिया, इधर आपको क्रोएशिया, इधर आपको बोस्निया एंड हर्जेगोविना, इधर आपको मोंटेग्रो, इधर आपको अल्बानिया, इधर आपको ग्रीस, ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आ, कुछ बाकी रहा, हम मुझे नहीं लग रहा कुछ बाकी भी रहा होगा, अगर बाकी रहा तो मैं अगले लेक्चर्स में इन सभी चीज़ों को कुछ कुछ अगर छूट गया होगा तो लगभग चीज़ें मैंने बता दिया है, सिर्फ एक चीज़ बच गया है। ठीक है, वो बचा है। अब फ्रांस देखिए, ठीक है, फ्रांस का जो है, एक सेकेंड यार, ठीक है, ये रीजन जो है आपको क्या है, ये फ्रांस है। इस फ्रांस का इस रीजन में एक कंट्री मिलता है आपको, छोटा सा कंट्री है जिसको आप लोग कहिएगा मोनाको। ठीक है, क्या बताया मैंने, मोनाको, कैपिटल है मोंटी कार्लो। ठीक है, क्या बताया मैंने, मोनाको, जिसका कैपिटल मैंने बताया आप लोगों को मोंटी कार्लो। यदि आपको इसका इमेज देखना है तो मैं इसका इमेज दिखा रहा हूँ। ठीक है, ये देखिए, ये है फ्रांस। ठीक है, और इसके नीचे आप देखिए मोनाको आपको दिखेगा, वो छोटा सा रीजन है, तो बहुत ही जूम किया हुआ है। आप इस जगह पे देखिए, ये है फ्रांस, इसका इस छोटे जगह पे आपको मोनाको दिखेगा, कैपिटल है। ठीक है, कैपिटल समझ गए, मोंटी कार्लो। तो लगभग हमने सारे चीज़ों को देख लिया है। आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अगले लेक्चर्स में हम लोग इसके जितने भी सी है उन सभी को हम लोग देखने वाले हैं। गल्फ ऑफ बुतिया से लेके सारे स्ट्रेट्स भी देखने वाले, सारे बे देखने वाले, चैनल जैसे इंग्लिश चैनल्स, उन सभी चीज़ों को देखने वाले हैं। तो हम लोगों ने अभी तक साउथ America, North America and Africa के पॉलिटिकल एवं फिजिकल मैप्स को हमने कंप्लीट कर लिया है एंड प्लस यूरोप के पॉलिटिकल मैप को हमने देख लिया। अब हम लोग सी को देखेंगे, फिर हम लोग फिजिकल मैप को देखेंगे। हमने नॉर्थ अमेरिका के सारे सी को भी अभी तक देख चुके हैं। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।